Top best 10 AI tools for students in 2024। ChatGPT open AI tools. ChatGPT जो कि ओपन एआई की एक एआई मॉडल है, वो नेचुरल लैंग्वेज अंडरस्टैंडिंग और जनरेशन का उसे करता है। इसका मकसद यूजर के सवालों का जवाब देना और उनके साथ कॉन्वर्सेशन करना होता है। ये बहुत सारे टास्क्स पे काम करता है, जैसे कि इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, क्रिएटिव राइटिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग और और भी बहुत कुछ। Quillbot. ऐसी दुनिया में जहां कुशल संचार महत्वपूर्ण है, लिखित शब्द में बहुत ताकत है। हालांकि ऐसी सामग्री बनाना कठिन हो सकता है जो स्पष्ट, संक्षिप्त और आकर्षक हो। पेश है Quillbot, एक एआई संचालित लेखन उपकरण जो भाषा और पाठ के प्रति हमारे दृष्टिकोण में क्रांतिकारी बदलाव ला रहा है। एक साधारण व्याकरण जांचकर्ता या पैराफ्रेज टूल होने के अलावा Quillbot लोगों को बेहतर लिखने में मदद करने के लिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता का उपयोग करता है। मूल रूप से यह व्याकरण, संदर्भ और शब्दार्थ को समझने के लिए प्राकृतिक भाषा प्रसंस्करण एनएलपी एल्गोरिदम का उपयोग करता है। Midjourney. Midjourney एक स्टार्टअप है जो एआई और मशीन लर्निंग का उसे करता है, स्पेशली हेल्थ केयर इंडस्ट्री के लिए सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने के लिए। इसका फोकस होता है हेल्थ केयर सर्विसेज को इम्प्रूव करना थ्रू टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस। ये company patients, health care providers और स्टेक होल्डर्स के बीच कम्युनिकेशन और कोऑर्डिनेशन को एनहांस करने के लिए टूल्स डेवलप करती है। इनका गोल है हेल्थ केयर सिस्टम को एफिशिएंट और एक्सेसिबल बनाने का by leveraging advanced technology. Notion AI. 2024 तक Notion AI एक विशिष्ट स्टैंडअलोन उत्पाद या इकाई नहीं है। इसके बजाय Notion एक व्यापक रूप से उपयोग किया जाने वाला all in one workspace app है जो नोट लेने, प्रोजेक्ट प्रबंधन, डेटाबेस संगठन और बहुत कुछ सहित विभिन्न सुविधाओं को जोड़ता है। Notion उपयोगकर्ता अनुभव को बेहतर बनाने के लिए संचालित सुविधाओं सहित प्रौद्योगिकी का व्यापक उपयोग करता है, लेकिन यह अपने प्राथमिक अर्थों में एआई केंद्रित मंच के रूप में पहचान नहीं करता है। Bing AI. Bing Microsoft का खोज इंजन एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कई तरीकों से उपयोग करता है, जिससे यह छात्रों के लिए एक मूल्यवान उपकरण बन जाता है। विजुअल सर्च दृश्य खोज क्षमता उपयोगकर्ताओं को छवियों का उपयोग करके खोज करने की अनुमति देती है।
छात्रों के लिए इसका मतलब केवल चित्रों का उपयोग करके वस्तुओं, स्थलों का पता लगाने और पहचानने या यहाँ तक कि गणित की समस्याओं को हल करने में सक्षम होना है। भाषा अनुवाद Bing AI अनुवाद सेवाएं प्रदान करता है जो छात्रों को पाठ या वेब पेजों को समझने योग्य और संक्षिप्त सारांश में अनुवाद करने में सक्षम बनाता है। Personalised search results Bing AI खोज परिणामों को अनुकूलित करने के लिए उपयोगकर्ता के व्यवहार और प्राथमिकताओं का विश्लेषण करता है। छात्रों के लिए इसका अर्थ उनके खोज इतिहास और रुचियों के आधार पर अधिक प्रासंगिक और वैयक्तिकृत जानकारी है। Krutrim AI a Indian AI tool. 15 दिसंबर को ओला के सीईओ और सहसंस्थापक भाविश अग्रवाल ने Krutrim AI का अनावरण किया, जिसे भारत का पहला बहुभाषी एलएलएम करार दिया गया। रिपोर्टों के आधार पर यह 20 भारतीय भाषाओं में सामग्री को समझ और उत्पन्न कर सकता है। 15 दिसंबर को ओला के सीईओ और सहसंस्थापक भाविश अग्रवाल ने Krutrim AI का अनावरण किया, जिसे भारत का पहला बहुभाषी एलएलएम करार दिया गया। रिपोर्टों के आधार पर यह 20 भारतीय भाषाओं में सामग्री को समझ और उत्पन्न कर सकता है। Krutrim AI का मतलब है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई। Krutrim AI इंसान की तरफ से बनाई गई इंटेलिजेंस को सिमुलेट करने का कॉन्सेप्ट है। इसमें मशीन्स या कंप्यूटर्स को प्रोग्रामिंग और एल्गोरिदम्स के जरिए ऐसे काम करने की कैपेबिलिटी दी जाती है जो कि इंसानी इंटेलिजेंस जैसे डिसीजन मेकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग और लर्निंग को मिमिक करते हैं। Krutrim AI कई तरह के टास्क्स और डोमेन्स में इस्तेमाल होती है, जैसे कि natural language processing, NLP, image recognition, robotics और डेटा एनालिसिस। इसका use health care, finance, manufacturing और और भी कई इंडस्ट्रीज में होता है ताकि कॉम्प्लेक्स टास्क्स को ऑटोमेट किया जा सके और एफिशिएंसी को इम्प्रूव किया जा सके। MusicLM Google product MusicLM की आधिकारिक वेबसाइट पर उपयोगकर्ता एक संगीत विचार का वर्णन कर सकते हैं और इसे एआई के साथ जीवंत होते हुए सुन सकते हैं। एआई टेस्ट किचन में, जो वेब, एंड्रॉयड और आईओएस पर उपलब्ध है, उपयोगकर्ता साइन अप कर सकते हैं और बता सकते हैं कि वे किस तरह का संगीत सुनना चाहते हैं। इसके बाद MusicLM इनपुट के आधार पर गाने के दो संस्करण बनाएगा।
ElevenLabs. ElevenLabs एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फर्म है जो वेब और मोबाइल एप्लीकेशन बनाने में माहिर है। वे व्यवसायों को उपयोगकर्ता के अनुकूल, स्केलेबल और कुशल डिजिटल समाधान बनाने में भी मदद करते हैं। वे जिन प्रौद्योगिकियों और कार्यप्रणाली पर ध्यान केंद्रित करते हैं उनमें PHP, सिम्फनी, रिएक्ट और एंगुलर, जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क और एजाइल पद्धतियां शामिल हैं। AudioPen go from fuzzy thought to clear text fast. AudioPen AI, जो कि एक हाइब्रिड ऑफ एआई और फिजिकल हार्डवेयर है, कुछ अलग तरीकों से काम कर सकता है। ये एक आवाज या ऑडियो इनपुट को लेकर यूज एनालाइज, इंटरप्रेट और उस पर बेस्ड डिसीजंस लेने के लिए प्रोग्रामिंग और एआई एल्गोरिदम्स का उसे करता है। इसका यूज वेरियस फील्ड्स में हो सकता है। Speech recognition AudioPen AI audio input को रिकॉग्नाइज कर सकता है, मतलब समझ सकता है कि क्या बोला जा रहा है। इसे वॉइस कमांड्स को इंटरप्रेट कर सकते हैं या वर्बल इंस्ट्रक्शंस को प्रोसेस कर सकते हैं। नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग एनएलपी इसे सेंटेंसेस, फ्रेजेस या स्पोकन लैंग्वेज को समझा जा सकता है और उस इंफॉर्मेशन को एनालाइज करके रेलेवेंट रिस्पॉन्सेस जनरेट कर सकता है। ऑटोमेशन AudioPen AI के थ्रू आप टास्क्स को ऑटोमेट कर सकते हैं जो ऑडियो इनपुट्स पर बेस्ड होते हैं। जैसे कि आप किसी ऑडियो कमांड से अप्लायंसेस को कंट्रोल कर सकते हैं या एफआईआर वॉइस बेस्ड सिस्टम्स में कमांड्स एग्जीक्यूट कर सकते हैं। एजुकेशन और एक्सेसिबिलिटी AudioPen AI को एजुकेशनल पर्पसेस में भी उसे किया जा सकता है, जैसे कि लैंग्वेज लर्निंग ऐप्स या विजुअली इंपेयर्ड इंडिविजुअल्स के लिए एक्सेसिबल टूल्स डेवलप करने में। Grammarly Grammarly एक AI based writing assistant tool है जो यूजर्स को रिटन कंटेंट में ग्रामेटिकल एरर्स, स्पेलिंग मिस्टेक्स और रीडेबिलिटी इंप्रूवमेंट्स के लिए हेल्प करता है। ये टूल टेक्स्ट को एनालाइज करता है और सजेशंस प्रोवाइड करता है ताकि आपका लिखा हुआ कंटेंट प्रोफेशनल और एरर फ्री हो सके। Grammarly का उसे करने के लिए आपको Grammarly की वेबसाइट पर जाना होगा या फिर उनके ब्राउजर एक्सटेंशन या मोबाइल ऐप का इस्तेमाल करना होगा। इसके बाद आप अपना लिखा हुआ टेक्स्ट Grammarly के इंटरफेस में पेस्ट कर सकते हैं या डायरेक्टली उस प्लेटफॉर्म पर टाइप कर सकते हैं जहां आपको सजेशंस चाहिए। Grammarly डिफरेंट टाइप्स के मिस्टेक्स को डिटेक्ट करता है, जैसे कि spelling errors, grammar mistakes, punctuation errors, sentence structure improvements और वोकैब्युलरी एनहांसमेंट्स।
ये सजेशंस हाईलाइट करता है और आपको ऑल्टरनेट फ्रेजेस या करेक्शंस सजेस्ट करता है जो आपको टेक्स्ट को इम्प्रूव करने में मदद करते हैं। Grammarly का उसे कई लोग professional documents, emails, academic papers और सोशल मीडिया पोस्ट्स के लिए करते हैं ताकि उनका लिखा हुआ कंटेंट एरर फ्री और इफेक्टिव हो सके। इसे आप अपने लिखे हुए कंटेंट को रिफाइन कर सकते हैं और बेटर राइटिंग स्किल्स डेवलप कर सकते हैं।